Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। दोस्तों, DailyCurrentAffairs की सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे 13 October 2021 से related most important Current Affairs. दोस्तों, आप इस लेक्चर के साथ सुबह 6 बजे जरूर जुड़िएगा। दोस्तों, इस लेक्चर के एंड में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। इसके अलावा हम पुराने Current Affairs का रिवीजन भी करने वाले हैं इस लेक्चर में। अगर आपको इसका Pdf प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, तो हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और दूसरा व्हाट्सएप नंबर है सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। इसके अलावा आप खबरी ऐप पर भी Studykar को फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का मेरा ऑडियो कोर्स मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। तो दोस्तों, आप इसको परचेज कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में हेल्प मिलेगी। चलिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर को शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में किस राज्य में अन्नोत्सव योजना की शुरुआत की गई है? तो आंसर इसका उत्तराखंड में। दोस्तों, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी। तो इन्होंने राज्य में अन्नोत्सव प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुआत की है, जिसके अंतर्गत 14 लाख राशन किट बांटे जाएंगे उत्तराखंड में। तो दोस्तों, यह राशन से संबंधित यह योजना, कौन सी योजना? अन्नोत्सव प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और आत्मनिर्भर भारत योजना के अलावा राज्य सरकार लाभार्थियों को बहुत ही कम कीमतों पर और बहुत ही उचित कीमतों पर लोगों को राशन उपलब्ध कराएगी। तो दोस्तों, यहां पर बात आई है उत्तराखंड की। तो उत्तराखंड के बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर सन 2000 को हुई थी और राजधानी है इसकी देहरादून। एक बात और ध्यान से सुनिएगा कि जो उत्तराखंड है यह उत्तर प्रदेश से अलग हुआ राज्य है। राज्यपाल कौन है उत्तराखंड के? तो वो है वर्तमान में गुरमीत सिंह। चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी है। चीफ जस्टिस हैं राघवेंद्र सिंह चौहान। और विधानसभा सीटों की बात करें तो 70 हैं, राज्यसभा सीटें 3 हैं और लोकसभा सीटें कितनी हैं? 5 हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी उत्तराखंड से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2021 में किन तीन वैज्ञानिकों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उनके नाम है David Card, Joshua D Angrist और गुइडो एम्बेंस। तो दोस्तों, इन तीन वैज्ञानिकों को साल 2021 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इनके बारे में कुछ और पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो अब हम जान लेते हैं कि इन तीन लोगों को क्यों दिया गया है यह पुरस्कार। तो डेविड कार्ड, जोशुआ एंग्रेस्ट और गुइडो एम्बेंस को इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने हमें श्रम बाजार के बारे में नई अंतर्दृष्टि प्रदान की है और दिखाया है कि प्राकृतिक प्रयोगों यानी नेचुरल एक्सपेरिमेंट के कारण और प्रभाव के बारे में क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है। दोस्तों, अब हम बात करें इन वैज्ञानिकों की, तो यह किस देश से रिलेटेड है? तो यह तीनों वैज्ञानिक अमेरिका से रिलेटेड हैं, यानी David Card, Joshua D Angrist और गुइडो एम्बेंस, ये तीनों वैज्ञानिक अमेरिका से रिलेटेड हैं। दोस्तों, कौन सी संस्था इन को नोबेल पुरस्कार प्रदान करेगी? तो आप ध्यान से सुनिएगा, the Royal Swedish Academy of Sciences जो है वो इन तीनों लोगों को नोबेल पुरस्कार प्रदान करेगी। याद रखिएगा कि जो स्वीडन की केंद्रीय बैंक है उसका भी कुछ हिस्सा होता है अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार में। याद रखना है 1968 से नोबेल पुरस्कार दिया जाता है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। बाकी जो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत है वो 1901 से की गई थी, लेकिन अर्थशास्त्र का जो नोबेल पुरस्कार है उसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अड़सठ में और उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। दोस्तों, साल 2021 में जो नोबेल पुरस्कार वितरित किए गए हैं उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है तीन लोगों को 2021 में, तो उनके नाम क्या-क्या हैं? शियोकुरो मनाबे जो कि अमेरिका के हैं, क्लाउस हैसलमैन जो कि जर्मनी के हैं और जॉर्जियो पार्सी जो कि इटली के हैं। तो इन तीनों लोगों को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार की। तो ये दो लोगों को दिया गया है, वो दो लोग कौन-कौन के से हैं? बेंजामिन लिस्ट जो कि जर्मनी के हैं और डेविड मैकमिलन जो कि अमेरिका के हैं। तो इन दो लोगों को रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। इसी प्रकार से दोस्तों मेडिसिन के क्षेत्र में दो लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया गया है, उनके नाम है डेविड जूलियस जो कि अमेरिका के हैं और लेबनन पटापाउटियन जो कि अमेरिका के हैं। तो इन दोनों लोगों को मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों अगर हम बात करें साहित्य के नोबेल पुरस्कार की, तो यह दिया गया है अब्दुल रज्जाक गुरनाह को, जो कि तंजानिया के साहित्यकार हैं, रचनाकार हैं, उपन्यासकार हैं दोस्तों। इसके अलावा नोबेल शांति पुरस्कार दो लोगों को दिया गया है, तो उनके नाम है मारिया रेसा जो कि फिलीपींस की हैं और दिमित्री मुराटोव जो कि रूस के पत्रकार हैं। तो दोस्तों इन दोनों पत्रकारों को नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में प्रकाश श्रीवास्तव ने किस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो आंसर इसका पश्चिम बंगाल। क्या होगा इसका आंसर दोस्तों? पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़, तो उन्होंने न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव को कोलकाता उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई है। दोस्तों आप यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट नोट करिएगा कि जो राज्यपाल होते हैं वो मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं और जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं किसी भी राज्य के वो राज्यपाल को शपथ दिलाते हैं, यानी ये दोनों एक दूसरे को शपथ दिलाते हैं। अगर हम बात करें प्रकाश श्रीवास्तव की, तो ये इससे पहले वो मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में एक न्यायाधीश थे। चलिए फ्रेंड्स बात आई है पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल के बारे में कुछ बातें डिस्कस कर लेते हैं। पश्चिम बंगाल की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। राजधानी हम सभी को पता है कोलकाता है। राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़ हैं। और दोस्तों मुख्यमंत्री यानी चीफ मिनिस्टर कौन है? ममता बनर्जी हैं। हाल ही में कुछ नए मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं तो उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे न्यायमूर्ति राजेश बिंदल, तो इन्हें इलाहाबाद उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। और न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी को कर्नाटक उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। और न्यायमूर्ति सतीश चंद्र शर्मा को तेलंगाना उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। तो दोस्तों ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारतीय अंतरिक्ष संघ की शुरुआत की गई है, तो कब से इसकी शुरुआत की गई है? तो आंसर इसका 11 अक्टूबर से, यानी 11 अक्टूबर को भारतीय अंतरिक्ष संघ की शुरुआत किसने की है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर को भारतीय अंतरिक्ष संघ की शुरुआत की है और उन्होंने कहा है कि सरकार अब स्पेस सेंटर के संचालक नहीं बनी रह सकती, बल्कि हम इस क्षेत्र के लिए संबल प्रदान करने वाली ताकत बन सकते हैं। यानी उनका कहना यह था कि जो सरकार है वो स्पेस सेंटर के संचालक के रूप में बस काम नहीं करेगी, बल्कि बल्कि उसको ताकत प्रदान करने वाली एक संस्था के रूप में कार्य करेगी। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सरकार की जो नीतियां होंगी अब प्राइवेट स्पेस सेक्टर में नवोन्मेष को बढ़ावा देंगी, यानी कि जो स्पेस सेक्टर है उसमें प्राइवेट कंपनियों को भी मौका मिलेगा। दोस्तों, अब क्या होगा कि जब प्राइवेट कंपनियों को मौका मिलेगा तो जो इसरो है वो अपनी सुविधाएं प्राइवेट सेक्टर को भी देगा। दोस्तों, भारतीय अंतरिक्ष संघ निजी संस्थाओं की एक प्रौद्योगिकी निकाय है जो भारत के अंतरिक्ष क्षेत्र में तकनीकी का प्रसार करेगी। अब आपको याद रखना है कि जो भारतीय अंतरिक्ष संघ है उसमें तीन सॉरी पांच कंपनियां जुड़ी हुई हैं, तो वो पांच कंपनियां कौन-कौन सी हैं? तो Larsen and Toubro, Nelco, One Web, Map My India और वलचंदन नगर इंडस्ट्रीज और अनंत टेक्नोलॉजी लिमिटेड। ये पांच कंपनियां ऐसी हैं जो अंतरिक्ष संघ के रूप में जुड़ी हुई हैं। और दोस्तों, जो इसरो होगा इन्हीं कंपनियों को अपनी सुविधाएं उपलब्ध कराएगा स्पेस के क्षेत्र में। बात आई है दोस्तों इसरो की, तो इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसका आदर्श वाक्य है मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। इसके प्रशासक कौन है या अध्यक्ष कौन है इसरो के? तो वो है डॉक्टर के सिवान। कौन है दोस्तों? डॉक्टर के सिवान। अगला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में देश के मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो उस प्रदेश का नाम है दिल्ली, यानी दिल्ली में देश के मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। तो उन्होंने इस कार्यक्रम की शुरुआत की है। कार्यक्रम में दिल्ली सरकार के स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों को अपने अपने क्षेत्रों में सफलता हासिल करने वाले लोग कैरियर विकल्पों के बारे में मार्गदर्शन देंगे। दोस्तों, अब आप इस बात को बहुत ही ध्यान से सुन लीजिएगा, सरल शब्दों में सुन लीजिएगा कि जैसे अगर हम उदाहरण के रूप में सोनू सूद का नाम लेते हैं तो सोनू सूद फिल्म इंडस्ट्री में बहुत बड़ा नाम है। इसके अलावा उनका नाम समाज सेवा में है। तो दोस्तों, अगर वो चाहें तो दिल्ली के एक से लेकर के दस छात्रों को अपने संरक्षण में ले सकते हैं और वो उन छात्रों को यानी उन छात्रों के मार्गदर्शक यानी मेंटर के रूप में कार्य कर सकते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों कि जो देश के मेंटर कार्यक्रम है दिल्ली सरकार का, उसमें कोई भी व्यक्ति जो अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त किए हुए है, वह दिल्ली सरकार के स्कूलों के एक से दस छात्रों को अपने संरक्षण में ले सकता है और उनका मार्गदर्शन कर सकता है। दोस्तों, देश के मेंटर कार्यक्रम में क्या किया जाएगा कि जो भी व्यक्ति एक से दस छात्रों को लेगा किसी भी स्कूल के, तो उसको हफ्ते में दस मिनट का समय निकाल करके उन बच्चों से बात करनी होगी और उनका मार्गदर्शन करना होगा। अब बात करते हैं कि देश के मेंटर कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो वो बनाया गया है सोनू सूद को। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें देश के मेंटर कार्यक्रम से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक रिपोर्ट के अनुसार वायु प्रदूषण से दुनिया भर में प्रति मिनट कितने लोगों की मौत हो रही है? तो आंसर इसका तेरह लोगों की। यानी WHO ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है जो कि बहुत ही डराने वाली है। तो उसमें यह कहा गया है कि प्रति मिनट तेरह लोगों की मौत हो रही है वायु प्रदूषण के कारण। दोस्तों, स्कॉटलैंड के ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की अगुवाई में WHO ने यह रिपोर्ट जारी की है और चेतावनी भी जारी की है। दोस्तों, WHO की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। हेडक्वार्टर क्या है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा कि जो WHO है यह हेल्थ से रिलेटेड संस्था है, यानी सभी देशों को हेल्थ से रिलेटेड सुविधाएं प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार के विवादास्पद विवाह संशोधन बिल 2021 को वापस ले लिया गया है? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा राजस्थान सरकार के द्वारा विवाह संशोधन बिल 2021 को वापस ले लिया गया है। दोस्तों, राजस्थान में किसकी सरकार है? अशोक गहलोत की सरकार है। तो उनके द्वारा एक विवाह संशोधन बिल 2021 लाया गया था, जिसको हाल ही में उनकी सरकार ने वापस ले लिया है, क्योंकि जो वहां का विपक्षी दल है और जो अन्य सामाजिक संगठन है उनके द्वारा यह आरोप लगाया जा रहा था कि जो विवाह संशोधन बिल 2021 है इसके द्वारा बाल विवाह को मान्यता मिलेगी। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस बिल को समझ लेते हैं कि विपक्षी दलों और सामाजिक संगठनों ने ये क्यों कहा है कि यह जो विवाह बिल है या विवाह संशोधन बिल है, यह बाल विवाह को बढ़ावा कैसे देगा। तो दोस्तों, इस बिल में यह कहा गया था कि राजस्थान में जितनी भी शादियां होंगी उनको रजिस्टर कराना अनिवार्य होगा, फिर चाहे लड़के की उम्र 21 साल और लड़की की उम्र 18 साल से कम ही क्यों ना हो। तो दोस्तों, ये तो बहुत ही गलत बात थी कि इसमें ये कहा गया था कि कोई भी शादी हो, चाहे लड़के की उम्र 21 साल से कम हो और लड़की की उम्र 18 साल से कम हो, उसको भी रजिस्टर कराना अनिवार्य होगा। तो इस प्रकार से ये माना जा रहा था कि इससे बाल विवाह को बढ़ावा मिलेगा। तो दोस्तों, ये थी राजस्थान सरकार का विवादास्पद विवाह संशोधन बिल। आशा करते हैं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये बिल समझ में आ गया है तो आप लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों।
अब हम दोस्तों अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में किस राज्य का चुनाव आयोग स्मार्टफोन के माध्यम से मतदान के लिए भारत का पहला ड्राई रन आयोजित करने जा रहा है? तो उस राज्य सरकार का नाम है तेलंगाना सरकार, यानी तेलंगाना सरकार का जो चुनाव आयोग है, यानी तेलंगाना का जो चुनाव आयोग है उसके द्वारा एक ऐप जारी किया गया है, तो उसका ड्राई रन आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों तेलंगाना सरकार ने हाल ही में कोविड महामारी को ध्यान में रखते हुए देश का पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग ऐप विकसित किया है। यानी अब आप स्मार्टफोन के माध्यम से वोटिंग कर सकते हैं और इसका अभी हाल ही के दिनों में ड्राई रन आयोजित किया गया है। दोस्तों बात आई है तेलंगाना की, तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। इसका गठन हुआ था 2 जून 2014 को। राज्यपाल कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन है और मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम रिवीजन कर लेते हैं पुराने Current Affairs की, तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा इन प्रश्नों को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर होगा इसका 23 अप्रैल को। आईपीएल के इतिहास में 6000 रन बनाने वाला पहला बल्लेबाज कौन बना है? तो दोस्तों उस बल्लेबाज का नाम है विराट कोहली। विश्व पुस्तक दिवस यानी वर्ल्ड बुक डे किस दिन मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 23 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन है, विश्व पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 की रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंसर होगा इसका 142वां। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कप्तान के तौर पर एक ही टीम के लिए 200 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों उनका नाम है महेंद्र सिंह धोनी। तो दोस्तों ये थे क्वेश्चन पुराने Current Affairs के, तो जिनका अभी हमने रिवीजन किया है। अब हम वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। पहला क्वेश्चन है, तेलंगाना के राज्यपाल कौन है? दूसरा क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? तीसरा क्वेश्चन है, देश के मेंटर कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? चौथा क्वेश्चन है, इसरो की स्थापना कब हुई थी? और पांचवा क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का नाम क्या है? तो इन सभी प्रश्नों के जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों अब हम वो नाम डिस्कस करते हैं जिन्होंने कल के आंसर बहुत ही सटीक दिए हैं और ये लोग लगातार क्लास में बने रहते हैं। तो दोस्तों इनके नाम है अमन यादव, विष्णु सोलंकी, संदीप पांडे और शशि कुमार। तो इन लोगों ने कल के आंसर बहुत ही सटीक दिए हैं और बहुत ही सही जवाब दिए हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम कुछ और बातें डिस्कस करते हैं आपके साथ। आप राजा गुप्ता को UNACADEMY पर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, जिसके माध्यम से आप अप, अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से तर, कर सकते हैं। अगर आप राजा गुप्ता के माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा हर एक प्लेटफॉर्म पर। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।